Hello friends, welcome to this channel. दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं आपके साथ कुछ हैंगिंग बास्केट प्लांट्स को शेयर करने जा रही हूँ। यानी ऐसे प्लांट्स जो हैंगिंग बास्केट में बहुत अच्छा दिखता है क्योंकि ये ट्रेल करता है। दोस्तों, आज जो भी प्लांट्स मैं शेयर करने जा रही हूँ वो काफ़ी सारे जो प्लांट्स हैं बहुत कॉमन है, जो आसानी से आपको अपने आस पड़ोस या फ्रेंड सर्कल से मिल जाने वाली है और जो कटिंग से बहुत आसानी से ग्रो हो जाती है। और कुछ प्लांट्स थोड़ा सा अनकॉमन है, कटिंग से ग्रो तो हो जाती है लेकिन वो शायद आपको ना मिले कहीं से, तो आपको आपको अगर ऐसे प्लांट्स नर्सरी में मिलती है तो उसको छोड़े नहीं, उसको ज़रूर कलेक्ट करें। दोस्तों, पहला जो प्लांट है ये है पोर्चुलेका और इसमें बहुत सारे कलर ऑप्शंस है और ये देखिए ये है पर्सलन। दोनों का जो हैबिट्स है वो लगभग सेम है, कटिंग से बहुत आसानी से ये ग्रो हो जाती है। तो ये देखिए आज मैं इनको जो हैंगिंग बास्केट है इसमें लगाने जा रही हूँ। और हैंगिंग बास्केट के लिए फ्रेंड्स मिट्टी जो है वो थोड़ा सा भुरभुरा रखिए, थोड़ा लाइट सॉइल प्रिपेयर करें जिसमें आप कोकोपीट या राइस हस्क को मिला सकते हैं। तो कटिंग को इस तरह बस खोच देना है और फिर आगे पानी डाल देना है, थोड़ा दिन इसको छावे में रख देना है। ये जो प्लांट्स है पोर्चुलेका और पर्सलेन जिसे मॉस रोज भी कहते हैं, ये बहुत आसानी से ग्रो हो जाती है और फ्रेंड्स तीन से चार दिन में ही इसमें रूटिंग शुरू हो जाती है। और एक बार जब ये हैंगिंग बास्केट को पूरा फिल कर देता है तो दिखने में बेहद खूबसूरत दिखता है। ये देखिए आपको मैं रिजल्ट भी दिखा रही हूँ और ये देखिए ये मैं निकाल के दिखा रही हूँ और ये आप देख सकते हैं कितना जल्दी इसमें रूट्स निकल आए हैं और पोर्चुलेका पर्सलेन बहुत जल्दी ग्रो कर लेता है। आसानी से आपको अपने आस पड़ोस में ये मिल जाने वाली है, तो जल्दी से इसको कलेक्ट करिए और फटाफट इसको लगा लीजिए फ्रेंड्स। दोस्तों नेक्स्ट जो प्लांट है वो है ये देखिए पोल्का डॉट प्लांट और इसमें भी कई सारे ऑप्शंस होते हैं, बहुत सारे वेरिएशंस होते हैं, तो इसको आप लगा सकते हैं। काफ़ी हार्डी सा प्लांट होता है और हैंगिंग बास्केट में बेहद खूबसूरत दिखता है। कटिंग से भी आप इजीली इसको ग्रो कर सकते हैं और सीड से भी ग्रो कर सकते हैं। दोस्तों अगला जो प्लांट आपके साथ मैं शेयर करने जा रही हूँ वो मनी प्लांट जिसे पोथोस बोलते हैं और ये पर्टिकुलर जो पोथोस है पर्ल्स एंड जेड पोथोस, ये थोड़ा सा अनकॉमन है और देखने में बेहद खूबसूरत दिखता है। इसका जो वेरिएशन है ग्रीन के साथ और सफ़ेद रंग बहुत अच्छा दिखता है। नॉर्मल मनी प्लांट्स हम लगाते ही हैं, लेकिन एक बार आप इसे लगा के देखिए,
आपको बहुत अच्छा लगेगा।
और दूसरा जो ये गोल्डन मनी प्लांट है ये भी बेहद खूबसूरत दिखता है फ्रेंड्स, इसको भी आप ज़रूर लगाइए। दोनों ही कटिंग से बहुत आसानी से लग जाती है, लेकिन आपको अगर बना बनाए प्लांट चाहिए तो आप नर्सरी से इसको कलेक्ट कर सकते हैं। दोस्तों अगला जो प्लांट है वो है सेडम और इसमें भी बहुत सारे वैरायटीज होता है। ये एक सकुलेंट प्लांट है और ये धूप पसंद करता है, तो थोड़ा बहुत जो पार्शियल शेड है उसको ये झेल लेती है, लेकिन कंप्लीट शेड में इसको बिल्कुल ना रखे, जिससे कारण ये पौधा मर सकता है। तो फ्रेंड्स एक वेल ड्रेन सॉइल में इसको लगाइए और पानी देते टाइम थोड़ा सा ध्यान रखना है। देखने में बेहद खूबसूरत दिखता है। तो इसको भी कटिंग से आप आसानी से ग्रो कर सकते हैं और आप इस तरह आप पूरा बास्केट भी खरीद के ला सकते हैं, वो भी बहुत ज़्यादा महंगा नहीं है फ्रेंड्स। दोस्तों, अगला जो प्लांट है वो है पेरुवियन ग्रेप आईवी प्लांट। आप देख सकते हैं बेहद सुंदर सा है और इसके पत्तियों आप देख सकते हैं एकदम सर्कल जैसा है पत्तियाँ और काफ़ी थिक है और वैक्सी है। हाल ही में मैं इसको कटिंग से प्रोपागेट की थी और जो रिपोर्टिंग जब इस इस कंटेनर में की तो आप, आपके साथ उसको मैं शेयर भी की थी। तो आज मैं इसका एक कटिंग एक हैंगिंग बास्केट में लगाऊंगी। हैंगिंग बास्केट में बहुत सुंदर दिखता है क्योंकि इसके जो जो ब्रांचेज है वो ट्रेल करता है। तो चलिए फ्रेंड्स, हम लोग इसको लगाते हैं। फ्रेंड्स, अगर ऐसा कोई प्लांट जो हैंगिंग बास्केट प्लांट तो है लेकिन हम लोगों ने उसको हैंगिंग बास्केट में नहीं लगा है, नॉर्मल कंटेनर में लगा है, तो इस तरह का जो हैंगिंग बास्केट्स होता है बहुत काम आता है। ये देखिए, तो इसके अंदर मैं इस पॉट को डाल दूंगी और फिर मैं इसको हैंग कर सकती हूँ बहुत आसानी से। तो जल्दी से चलिए इसके कटिंग एक लगा लेती हूँ। तो ये एक मेरा हैंगिंग बास्केट है जिसमें जो विंटर फ्लावर्स के प्लांट लगे हुए थे उसको मैं हटा देती हूँ क्योंकि ख़राब हो चुका है। और इसी में ये जो पेरुवियन आईवी का प्लांट है इसको लगा देने वाली हूँ। तो एक छोटा सा कटिंग इस तरह ले लेंगे फ्रेंड्स। ये पौधा जो आप देख रहे हैं ये भी इतना ही छोटा कटिंग, मैं बोलूँगी इससे भी छोटा कटिंग से लगा हुआ था। लगाने के बाद पानी दे देना है और शेड में रख देना है। ऐसे भी एक शेड लविंग प्लांट है तो इसको शेड में ही आप रखिए। अगला प्लांट टैंगल्ड हार्ट है और बेहद खूबसूरत दिखता है और इस समय इसका ग्रोथ बहुत फास्ट हो रही है, तो इसको जल्दी से फ्रेंड्स लगा दीजिए। बस इसको बस आपको रख देनी है, खोचना भी नहीं है, बस रख दीजिए गमले में और बस ऊपर से मिट्टी छिड़का दीजिए, बहुत जल्दी इसका ग्रोथ हो जाती है। ये देखिए, हाल ही में मैंने लगाई थी इस प्लांटर में और कितना जल्दी ये पूरा घना हो चुका है, तो इसको भी जल्दी मैं इसको हैंग कर देने वाली हूँ। दोस्तों, ये अजवाइन लीफ का प्लांट है जिसे ऑरिगेनो प्लांट भी कहा जाता है। ये एक्चुअल में जो हम लोग अजवाइन यूज़ करते हैं उसका प्लांट नहीं है, लेकिन इसके पत्तों में वैसी खुशबू आती है। ये बहुत अच्छा सा एक ट्रेलिंग प्लांट है, इसीलिए इसको हैंगिंग बास्केट में लगाना बहुत सुंदर दिखता है। आप देख सकते हैं इसके पत्तियां भी थोड़ा थिक सा और बेहद सुंदर सा है, तो इसको भी आप एक हैंगिंग बास्केट ऑप्शन रख सकते हैं। ये एक मेडिसिनल प्लांट भी है। फ्रेंड्स, ये जो प्लांट है one of my favourite plant, ये है कर्ली Devil's Backbone. ये कल कर्ली टाइप है इसलिए बहुत खूबसूरत दिखता है और ऐसे ट्रेल करता रहता है। तो ये थोड़ा सा अनकॉमन है, लेकिन आप इसको नर्सरी से कलेक्ट कर सकते हैं और रेट वाइज भी बहुत ज़्यादा नहीं है।
और अगला जो ये प्लांट है फ्रेंड्स, ये है सिल्वर मनी प्लांट, जिसे सिल्वर पोथोस भी बोलते हैं। और आप देख सकते हैं इसका, इसकी जो लीव्स है इसमें वेरिगेशन, तो ये थोड़ा अनकॉमन प्लांट है, इसको आप खरीद सकते हैं, थोड़ा सा महंगा है। और ये जो प्लांट है ये मैं पॉट के साथ ही खरीदी थी आ, कुछ टाइम पहले और थ्री फिफ्टी रुपीज़ में ख़रीदी थी। और आप देख सकते हैं इसका वेरिगेशन का तो क्या ही कहना, कटिंग से ये ज़रूर लग जाएगी क्योंकि सारा ही जो पोथोस है कटिंग से लग जाती है। आ, लेकिन ये थोड़ा सा मिलना आपको मुश्किल है अपने नेबरहुड में। तो फ्रेंड्स इसको अगर आपको मिलता है तो आप इसको छोड़े नहीं, ये ज़रूर ख़रीद लें। दोस्तों ये प्लांट है turtle vine और ये बहुत आसानी से जग जाती है। इसको तो आप बिल्कुल नहीं खरीदे, कहीं से भी आपको दो चार डाली इसकी मिल जाती है तो आप बेशक इसको ले लीजिए और लगा लीजिए। मेरे यहाँ तो आ, मैं अगर बोलूँ कहीं भी उगा हुआ है। और ये जो अगला प्लांट है ये है पाइलिया, जिसे क्रीपिंग चाली भी बोला जाता है। ये बेहद खूबसूरत लगता है फ्रेंड्स, कटिंग से बहुत आसानी से ग्रो हो जाती है। ये देखिए मैंने ये दूसरा वाला जो पॉट है इसको हाल ही में लगाई हूँ और बहुत अच्छे से ये लग चुका है और देखिए प्लांटर भी भर चुका है। ये स्पाइडर प्लांट्स को आप ज़रूर लगाइए, किसी से भी ये जो बेबी स्पाइडर्स है इसको कलेक्ट कर लीजिए जिसमें रूट्स बन गए हो और आप इसको बस लगा लीजिए, बहुत आसानी से लग जाती है फ्रेंड्स। ये बोटलिली है ट्राडेस्केंडिया स्पैथासिया और इसमें भी बहुत सारे वैरायटी है, बट पर्टिकुलर ये जो वैरायटी है जो वेरीगेटेड वाला, ये बेहद खूबसूरत दिखता है और एक नो केयरिंग वाली प्लांट है फ्रेंड। फ्रेंड्स ये भी turtle vine का ही एक वैरायटी है और ये भी लगाना उतना ही आसान है। बस आप एक दो डाली को बस कहीं भी रख दीजिए, मिट्टी ऊपर से छिड़का दीजिए, लग जाती है। दोस्तों अगला जो प्लांट है ये है चाइनीज़ वायलेट का प्लांट। वीडियो के शुरुआत में ही आपके साथ मैं शेयर की थी इसके प्लांट को जो ग्राउंड में पूरा कवर किया हुआ था। ये मैं हैंगिंग बास्केट में बेहद खूबसूरत दिखता है। ये देखिए मैंने ऐसे बास्केट में इसको लगाई हूँ और जब चाहे इसको हैंग भी कर सकते हैं ऐसे बास्केट में लगा के, तो ये भी एक अच्छा सा ऑप्शन है। और ये देखिए ये फ्रेंड्स ये बेबी स्टीयर्स है और ये भी हैंगिंग बास्केट में बेहद खूबसूरत दिखता है और बहुत आसानी से ये लग भी जाती है। दोस्तों अगला जो प्लांट है ये है Wandering Jew और Wandering Jew को तो आप ज़रूर लगाइए, बहुत आसानी से लग जाती है। देखिए जहाँ भी इसको मिट्टी मिलती है एकदम रूट्स इसके तैयार हो जाते हैं और इसको तो आप ज़रूर लगाइए हैंगिंग बास्केट में, जब ये ट्रेल करता है बेहद खूबसूरत दिखता है फ्रेंड्स। दोस्तों ये पर्पल हार्ट का प्लांट है, Wandering Jew फैमिली का ही एक प्लांट है और इसमें देखिए छोटे-छोटे ये पिंक कलर का जो फ्लावर्स है बेहद खूबसूरत दिखता है और हैंगिंग बास्केट में ये बहुत सुंदर दिखता है।
बहुत आसानी से ये कटिंग से लग जाती है। ये देखिए कटिंग मैंने खोजा था और ये देखिए उसके बगल से और एक प्लांट निकल आया है और एक पप्स हम बोल सकते हैं। ये एक नो केयरिंग वाली प्लांट है और अगर आप इसको छोटे से छोटे पॉट में भी इसको लगा सकते हैं और हैंग कर सकते हैं।
अगला जो प्लांट है ये फायर क्रैकर के नाम से जाना जाता है और इसके देखिए छोटे छोटे ये लाल रंग के फूल बेहद खूबसूरत दिखता है, चूँकि ये ट्रेल करता है तो इसको भी आप बहुत आसानी से कटिंग से लगा सकते हैं फ्रेंड्स। तो आप इसको ज़रूर अपने हैंगिंग बास्केट कलेक्शन में ऐड कीजिए। दोस्तों नेक्स्ट जो प्लांट है वो सिंगोनियम का एक वैरायटी है, सिंगोनियम वेनलैंडाई, और मेरा एक one of the favourite plant है। और ये देखिए इसका डार्क ग्रीन कलर और बीच में एक सफ़ेद रंग का जो लाइन है इसको और खूबसूरत बनाती है। तो ये हैंगिंग बास्केट में बेहद खूबसूरत दिखता है, तो इसको आप अपने कलेक्शन में रख सकते हैं।
दोस्तों आज का वीडियो कैसा लगा ज़रूर शेयर करें और वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो एक लाइक तो ज़रूर कर दे और जो भी फ्रेंड्स इस चैनल में नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और हमें मोटिवेट करें। और फ्रेंड्स बेल बटन को प्रेस करने ना भूलें ताकि आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको बराबर मिलते रहे। फ्रेंड्स इसी तरह चैनल के साथ बने रहिए। Thank you for watching. Happy gardening friends.